हेलो फ्रेंड्स, हेलो यूट्यूब, मैं हूँ फ़राह खान। आज हम बनाएंगे aloo methi ki sabzi. आइए देखते हैं इन चीज़ों, इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। वैसे बच्चे methi ki sabzi खाने में बहुत ज़्यादा वो करते हैं कि वो कड़वी लगती है, उसलिए उसमें हम थोड़े से आलू डाल रहे हैं ताकि इसे बच्चे भी शौक़ से और टेस्टी तरीके से, और इसे बनाना बहुत ही आसान है। आइए और इसे बच्चे शौक़ से खा सकें, इसलिए हम इसमें हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए आइए हम देखते हैं। ये हमने मेथी की भाजी ली है। मेथी साइड पे हमें चाहिए दो आलू छिले हुए, मीडियम साइज़ के कटे हुए, और लहसुन बारीक कटा हुआ, खड़ी पाँच से छः खड़ी लाल मिर्च बारीक टूटी हुई, और हमें चाहिए नमक स्वाद अनुसार, और तेल सब्ज़ी बनाने के लिए, सोयाबीन रिफाइंड ऑयल तेल सब्ज़ी बनाने के लिए। देखिए हम क्या करेंगे, ये हमने डंठल के साथ मेथी तोड़ी थी तो वो बहुत बड़ी बड़ी है, तो इस वजह से हम इसे कैंची की हेल्प से थोड़ी बारीक बारीक काट लेंगे। ये देखिए हम किस तरह से इसे बारीक कर रहे हैं। आप चाहें तो आप प्लेट में रख के इसके ऊपर छुरी भी घुमा सकते हैं, पर वो कैंची से बारीक एकदम बिल्कुल एक जैसी बारीक होती है और बहुत अच्छी बारीक हो जाती है। और देखिए इसमें बहुत धूल मिट्टी बहुत आता है, तो इसकी वजह से हम बड़े बर्तन में से लेंगे मेथी को और उसके अंदर एक जग पानी डाल के उसे अच्छे मसल मसल कर धोएंगे। और फिर हम एक बाउल ले लेंगे जिसके अंदर, जिसके ऊपर हमने छन्नी रखी है, फिर इससे हम अच्छे से मसल कर धोकर इसको छान लेंगे। इस तरह से हम कम से कम इसे दो से तीन पानी से धोएं, जहाँ तक हो सके इसे तीन पानी से धोएं, क्योंकि देखिए हम इसे जिस तरह से मसल मसल कर धो रहे हैं, धोने के बाद जब हम इसमें पानी ड्रेन करेंगे इसका, जब इसको मतलब निथारेंगे, तो ये जो बाउल है जिसके अंदर हमने मेथी धोई है उसके अंदर आपको दिखाएंगे किस तरह से इसमें मिट्टी इतनी आती है कि वो उसके अंदर रह जाती है और इसका जो, जो धूल मिट्टी है वो सब निकल जाए और बिल्कुल हमारे पास ताज़ी और फ्रेश सब्जी हो। ये देखिए कैसे मिट्टी के कण जो है हमें पत्तियों में दिखते नहीं हैं, कैसे छिपे होते हैं, इस तरह से बहुत बारीक बारीक होते हैं, ब्लैक ब्लैक। आइए और इस, पहले इस बर्तन को हम पानी से धो लेंगे, फिर इस तरह इसी प्रोसेस से हम तीन बार इस मेथी को धोएंगे, ठीक है। ये देखिए हमने ये तीन पानी से धोकर रख लिया है एक बाउल में, ताकि पानी नहीं थे तो उसके लिए हमने नीचे एक बाउल रख दिया है चलने के। आइए देखिए अब एक कढ़ाई लेंगे जिसके अंदर हम दो पली तेल डालेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन जो हमने काट कर रखा था। पहले तेल को अच्छा गर्म होने दें ताकि लहसुन अच्छे से फ्राई हो सके। अगर हम ठंडे तेल में लहसुन डाल देंगे तो वो अच्छे से फ्राई नहीं हो पाएगा और उसकी खुशबू भी इतनी अच्छी नहीं आएगी। थोड़ा सा हमारा देखिए ऑयल गर्म हो चुका है, हमने उसके अंदर लहसुन डाल दिए हैं। अब हम इसे थोड़ा सा तलने देंगे जब तक ये लाइट ब्राउन होता है, जब तक हम इसे एक जैसा चम्मच चलाते रहेंगे हमारा, ताकि ये सब तरफ से एक जैसा फ्राई हो। और अब इसके अंदर ये ध्यान रखना है कि जले ना हमारा लहसुन, हमें बघार छोड़ के इधर उधर नहीं जाना है। हमारा लहसुन लाइट गोल्डन लाइट गोल्डन हो चुका है। देखिए अब हम इसके अंदर खड़ी लाल मिर्च डाल रहे हैं जो बारीक टुकड़े हमने करके रखे थे। इसके अंदर अलग से मिर्ची डालने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि हमने खड़ी लाल मिर्ची ऑलरेडी बघार में यूज़ की है। तो देखिए ये थोड़ी सी तलना है, इसे ज़्यादा देर छोड़ना नहीं है क्योंकि ये जल जाती है। अब हम इसके अंदर डालेंगे बारीक कटे हुए आलू जो हमने काट कर रखे थे, दो मीडियम साइज़ के, और हमने आधा एक किलो हमने मेथी ली है। ये देखिए दो हमने बारीक, दो मीडियम साइज़ के आलू बारीक काट के हमने डाले हैं इसके अंदर। ज़्यादा बिल्कुल बारीक भी नहीं करना है और बहुत बड़े बड़े भी नहीं रखना है। और हम अब हम इसे आलू को चलाएंगे। देखिए बघार में सब तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाएं। अब हम इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। आपको ये भी ध्यान रखना है कि हम मेथी बना रहे हैं तो मेथी कड़वी होती है और नमक ज़्यादा तेज़ नहीं करना है, तो थोड़ा सा भी नमक हम डाल देते हैं आलू के हिसाब से, फिर बाद में सब्ज़ी टेस्ट कर कर फिर डाल देंगे, पर अभी आलू के हिसाब से हम इसमें नमक डाल रहे हैं। और इसको फ्राई करिए, इसको ढाक थोड़ी सी देर ढाक देते हैं हम आलू को और इसको पकने देंगे कम से कम पाँच से सात मिनट। ये देखिए हमारे आलू लगभग पक चुके हैं और गल चुके हैं। अब हम इसके अंदर जो हमने मेथी काट कर रखी थी निथरने के लिए, तो ये हमारी मेथी अब हम इसके अंदर डाल देंगे। अब इसको मेथी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे आलू के साथ। ये देखिए इस तरह से हमें इसको पूरा मिक्स कर देना है, अच्छे से चला लीजिएगा। और हमें झाड़ मतलब जो हमारा झारा है इससे हम चलाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा यूज़ करें तो, क्योंकि डीप चम्मच इसमें यूज़ नहीं होता है, उसको पलटने में दिक्कत होती है और सब्ज़ी इतनी अच्छे से मिक्स नहीं हो पाती। तो आप चाहें तो तवीथा यूज़ कर सकते हैं या झारा, जो आपको ठीक लगे। अब मेथी को हमें खुले ही पकना देना है, क्योंकि आलू तो हमारे गल चुके हैं और मेथी को हमें खुला ही पकने देना है ताकि ये कड़वापन ना पकड़े। ये देखिए लगभग हमारी मेथी भुन चुकी है। इसे कम से कम पाँच से सात मिनट लगेंगे मेथी भुनने में भी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। बिल्कुल धीमे आंच पे भी नहीं भुनना, बहुत बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर ही भूनना है इसे और बिल्कुल खुला पकने दें। देखिए हमारी आलू मेथी सब्ज़ी तैयार है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल रहे हैं। देखिए इस तरह से निकाल लीजिए और आप आप इसे बच्चों को पराठे के साथ, रोटी के साथ और इसे बड़े बूढ़े सब शौक से खाएंगे, क्योंकि इसके अंदर आलू डल चुके हैं, बच्चों का तो फेवरेट होता है आलू। तो ये देखिए इस तरह से आम आलू मेथी की सब्ज़ी को पराठा, आलू किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। और हाँ, इसके ऊपर अगर आप नींबू डालकर खाएंगे तो और भी टेस्ट बढ़ जाता है इसका। तो ये देखिए हमारी आलू मेथी तैयार हो चुकी है। और अगर फ्रेंड्स आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और ये इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर करें और इस वीडियो के लिए कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.